भारत के मानचित्र को बदलने वाले लौह पुरुष कौन थे? मैं हूं poshan कुमार और आप सुन रहे हैं meri aawaz by poshan. भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में जहां सरदार पटेल का स्थान अत्यंत महत्वपूर्ण है, वहां भारत के स्वतंत्र होने के बाद उन्होंने उसके लिए जो कार्य किया वह उससे भी कहीं अधिक महत्वपूर्ण है। जी हां, आप समझ ही गए होंगे, मैं बात कर रहा हूं सरदार वल्लभ भाई पटेल जी का। आज़ादी से पहले के भारत के मानचित्र को देखें तो उसमें दो रंग दिखाई देते हैं, एक पीला और दूसरा गुलाबी। गुलाबी रंग उन क्षेत्रों को दर्शाता है जो ब्रिटिश सरकार के अधिकार में थे और पीला क्षेत्र भारत की पाँच सौ छप्पन छोटी बड़ी रियासतों का प्रतीक था। इन देशी रियासतों को ब्रिटिश सरकार ने इस बात की छूट दी थी कि यदि उसमें से कोई पाकिस्तान के साथ लगता है तो पाकिस्तान में सम्मिलित हो सकता है और जो राज्य चाहें वे भारत में मिल सकते हैं। इसके अतिरिक्त उनके लिए एक प्रलोभन यह भी था कि वे चाहें तो अपनी स्वतंत्रता भी कायम रख सकते हैं। गृह मंत्री बनकर सरदार पटेल ने जून उन्नीस सौ सैंतालीस से इस संबंध में कार्य प्रारंभ कर दिया। उन्होंने सब देशी राज्यों का दौरा किया और साम दाम दंड भेद सभी उपायों से उन्हें भारत में मिलने को मजबूर किया। उनके प्रयत्नों से कुछ ही समय बाद सारे भारतीय मानचित्र का एक ही रंग उभर कर आया। पीले धब्बे समाप्त हो गए। निजाम हैदराबाद ही एक ऐसा राज्य बच गया जिसने गड़बड़ करने का प्रयत्न किया, परंतु एक छोटे से पुलिस एक्शन द्वारा सरदार पटेल उसे भी सही मार्ग पर ले आए। इस प्रकार अखंड भारत का निर्माण हुआ। यह कार्य अत्यंत कठिन और दुरूह था, परंतु सरदार पटेल ने बड़ी योग्यता और कुशलता से इसे पूरा किया। दोस्तों, इसी कारण उन्हें भारत का लौह पुरुष कहा जाता है। सरदार पटेल अपने किसान पिता के परिवार में चौथे पुत्र होने के कारण उपेक्षित से रहे, परंतु उनमें दृढ़ निश्चय की भावना पहले से ही थी। उन्होंने गुजरात की एक छोटी सी रियासत राजकोट के विरुद्ध उन्नीस सौ उनचालीस में आवाज उठाई। वे जानते थे कि भारत के किसान अत्यंत निर्धन हैं और राजा जमींदार उनका जबरदस्त शोषण करते हैं। सरदार पटेल ने राजकोट के ठाकुरों को मजबूर कर दिया कि वे किसानों के हित में कार्य करें। देश का विभाजन जिन्ना और मुस्लिम लीग के सांप्रदायिक विचारों के आग्रह पर हुआ था।
जूनागढ़ और हैदराबाद के अतिरिक्त कुछ छोटी छोटी रियासतों के शासक मुसलमान नवाब थे। सरदार पटेल के प्रयत्नों से उन्हें भारत की मुख्य धारा में सम्मिलित कर लिया गया था, परंतु कश्मीर की समस्या कुछ भिन्न थी। एक बात तो यह कि कश्मीर पाकिस्तान की सीमा को छूता है। इसके साथ कश्मीर घाटी में मुस्लिम जनता की संख्या अधिक है, परंतु शासक एक हिंदू था। नेहरू जी के पुरखे कश्मीरी थे और कश्मीर का मामला उन्होंने अपने हाथ में ले रखा था। कश्मीर के महाराजा की एक इच्छा स्वतंत्र रहने की भी थी। कश्मीर की अनिश्चित स्थिति को देखकर पाकिस्तान ने कश्मीरी घाटी पर आक्रमण कर दिया। तब कश्मीर के महाराजा हरि सिंह ने भारत के साथ मिलने की इच्छा प्रकट की। उन्होंने जब भारत में मिलने के करार पर हस्ताक्षर कर दिए, तब भारतीय सेना ने श्रीनगर को कबायलियों के हाथों से बचाया। कबायली और पाकिस्तानी सेना के कुछ भाग जब घाटी से पलायन कर रहे थे, उस समय युद्धबंदी का ऐलान कर दिया गया। इस प्रकार कश्मीर का एक तिहाई भाग पाकिस्तान के कब्जे में रह गया। दोस्तों, दोनों देशों की सीमाएं जहां मिलती हैं उसे नियंत्रण रेखा कहा जाता है। इसके बाद भी पाकिस्तान ने दो तीन बार भारत पर आक्रमण करके कश्मीर पर अपना अधिकार करने का प्रयत्न किया, परंतु जब वह उन प्रयत्नों में असफल रहा तो उसने अपने सैनिकों और आतंकवादियों के सहारे भारत में तोड़फोड़ के रूप में परोक्ष युद्ध प्रारंभ कर दिया। भारत आज भी इस परोक्ष युद्ध से जूझ रहा है। दोस्तों, आप सभी जानते हैं कि कुछ वर्ष पहले कारगिल में भारतीय और पाकिस्तान सेना में जो युद्ध हुआ, वह भी इस बात की पुष्टि करता है कि पाकिस्तान कश्मीर को इस आधार पर अपने साथ मिलाना चाहता है। दोस्तों, यह सब बताने का उद्देश्य यह है कि अनेक राजनीतिज्ञ यह अनुभव करते हैं कि यदि कश्मीर का प्रश्न भी सरदार पटेल के हाथ में होता तो आज स्थिति भिन्न होती। यह बात भी इसका प्रमाण है कि सरदार पटेल ने जवाहरलाल नेहरू की तरह भावुकता में न बहकर वास्तविकता को समझा और दृढ़ निश्चय से कार्य किया। यही सब बातें उन्हें लौह पुरुष सिद्ध करती हैं। लौह पुरुष के संबंध में यह स्पष्ट कर देना भी आवश्यक है कि सरदार पटेल शारीरिक रूप से बहुत बलवान न थे और सामान्य भारतीय वेशभूषा के अतिरिक्त, जिसमें धोती और कुर्ता सम्मिलित है, उन्होंने कुछ भी धारण नहीं किया। उनका ध्येय केवल भारत को अखंड और सुदृढ़ बनाना था। यही कारण था कि आज सभी भारतीय सरदार पटेल के प्रति कृतज्ञता प्रकट करते हैं।
दोस्तों, स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद जिस उत्साह से सरदार पटेल काम कर रहे थे, उस समय उन्हें भारी धक्का लगा जब गांधी जी की हत्या कर दी गई। गांधी जी के बलिदान से सरदार की कमर टूट गई। वे गांधी जी से अगाध स्नेह रखते थे, उन्हें अपना बड़ा भाई और गुरु मानते थे। उत्साह के अतिरिक्त प्रेरणा भी उन्हीं से पाते थे। गांधी जी की हत्या के बाद वे एक प्रकार से टूट गए। देश के प्रशासन कार्यों के अतिरिक्त निजी मामलों में भी वे कर्तव्य को सर्वोपरि मानते थे। एक बार वकील की हैसियत से वे अदालत में बहस कर रहे थे। उसी समय उन्हें अपनी पत्नी की मृत्यु की खबर मिली, परंतु तब भी उन्होंने बहस जारी रखी। मृत्यु का तार पढ़ लिया और उसे मोड़कर जेब में रख लिया। बहस समाप्त होने के बाद ही वे अदालत से विदा हुए। उन्नीस सौ पचास में जब उनकी मृत्यु हुई तो यह समाचार देश विदेश में जंगल की आग की तरह फैल गया। सारा देश शोक सागर में डूब गया। बीसवीं सदी के भारत की अखंडता को अक्षुण्ण बनाने के लिए उन्होंने जो कुछ किया, विश्व के महानतम नेताओं के कार्य भी उनके सामने फीके पड़ जाते हैं। दोस्तों, अगर सरदार पटेल न होते तो निश्चित ही भारत आज अनेक टुकड़ों में बटा होता।